हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए हाई कोर्ट में निकली Legal Assistant की लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोज का नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और लॉ ग्रेजुएट्स के लिए हाई कोर्ट ऑफ छत्तीसगढ़ के द्वारा जो Legal Assistant की वैकेंसीज निकली हुई हैं उसके बारे में डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन आप कैसे प्राप्त करेंगे, तो उसके लिए आपको हाई कोर्ट ऑफ छत्तीसगढ़ की Official वेबसाइट पर जाना होगा, जो कि आपकी स्क्रीन पर खुली हुई है। तो देखिए, Official वेबसाइट है W W W dot high court dot C G dot G O V dot in. इस Official वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको होम पेज पर ही इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो होम पेज पर देखेंगे तो इंपॉर्टेंट नोटिस दी गई है और इसी में जब आप थर्ड नंबर पर आएंगे तो आ रहा है advertisement for the post of Legal Assistant. यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए इससे रिलेटेड जो एलिजिबिलिटीज़ हैं उन्हें डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर बिलासपुर स्थित हाई कोर्ट ऑफ छत्तीसगढ़ के द्वारा जारी Official नोटिफिकेशन है, जिसमें कि लॉ ग्रेजुएट्स के लिए Legal Assistant की वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज क्या है, पोस्ट क्या है। तो पोस्ट का नाम है Legal Assistant और नंबर ऑफ वैकेंसीज है यहाँ पर टोटल ट्वेंटी, मीन्स ट्वेंटी वैकेंसीज हैं। और जो यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है वो आपकी है थर्टी थाउजेंड पर मंथ की सैलरी है। और दोस्तों, यहाँ पर जो एज है वो ट्वेंटी वन ईयर्स से लेकर के थर्टी ईयर्स का एज ड्यूरेशन है। मीन्स इस एज लिमिट के जो कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। और जो एज काउंट होगी एक एक दो हज़ार तेईस से काउंट होगी। और दोस्तों, यहाँ पर आपको फॉर्म ऑफलाइन फॉर्म अप्लाई करना होगा और जो ऑफलाइन फॉर्म है उसको अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है सिक्सटीन जून टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री है। तो दोस्तों, अब इससे रिलेटेड जो क्वालिफिकेशन है उसकी बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। जो भी कैंडिडेट बीसीआई अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट या फिर यूनिवर्सिटी से, चाहे वो थ्री ईयर की लॉ डिग्री हो या फिर फाइव ईयर की लॉ डिग्री रखता है, तो वो यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकता है। और जो एज लिमिट है उस एज लिमिट के अंतर्गत आता है तो ये फॉर्म अप्लाई कर सकता है। और यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया, अर्थात जितने भी फ्रेशर्स हैं वो सभी लोग यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। और दोस्तों, यहाँ पर इसके साथ साथ आपको कंप्यूटर का नॉलेज भी होना चाहिए, जैसे कि डेटा एंट्री करना, M S Word, Excel, PowerPoint, जो बेसिक नॉलेज है कंप्यूटर का वो आपको आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो वर्क है कंप्यूटर से रिलेटेड वर्क होगा, लीगल फील्ड का वर्क होगा।
तो दोस्तों अगर बात करें कि जो है यहाँ सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा, सिलेबस क्या होगा, तो यहाँ पर दोस्तों केवल इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होना है। और इंटरव्यू किन लोगों का होगा, जितने लोग भी फॉर्म अप्लाई करेंगे उसमें जो एलिजिबल कैंडिडेट्स होंगे, जिनके डॉक्यूमेंट्स सही पाए जाएंगे, तो उनको मेल द्वारा सूचना भेजी जाएगी इंटरव्यू के लिए और जिस प्लेस पर बुलाया जाएगा वहां पर जाकर के आपको इसका इंटरव्यू देना होगा। और यदि आप इंटरव्यू में सेलेक्ट होते हैं तो आपको यहाँ पर जॉब करने का चांस मिलेगा। और वर्क क्या करना होगा, जो भी लीगल फील्ड से रिलेटेड वर्क है वही यहाँ पर आपको करना है, हाई कोर्ट ऑफ छत्तीसगढ़ में रह करके। और यहाँ पर जो है आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, खास करके फ्रेशर्स को, जो कि यहाँ पर जो है बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। फ्रेशर्स को बहुत सारी वैकेंसीज देखने को नहीं मिलती हैं, बहुत रेयर केस वैकेंसीज होती हैं जो फ्रेशर्स को मिलती हैं। तो देखिए यहाँ पर हम आपको एप्लीकेशन फॉर्म दिखा रहे हैं, इसी नोटिफिकेशन के लास्ट में इसको आपको प्रिंट आउट करा लेना है और इसको प्रिंट आउट करा करके देखिए इसको फिलअप कर लेना है। और साथ में ये देखिए इंडेक्स फॉर चेक लिस्ट लगा हुआ, मीन्स इसमें जो जो डॉक्यूमेंट्स लिखे हुए हैं जैसे वैसे वैसे आपको अपने फॉर्म के साथ में सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच कर देने। मीन्स ये ट्वेल्व डॉक्यूमेंट्स हैं जो जो रिक्वायर्ड हों आपके लिए वो यहाँ पर आप अटैच कर दीजिएगा। और ये चेक लिस्ट भी फॉर्म के साथ आप अपलोड वो जो है रख लीजिएगा साथ में। और इसको पैक करके इनका जो ऑफिशियल एड्रेस है उस ऑफिशियल एड्रेस पर आपको इसे भेज देना है। और आपको जो है इन्वेलप के ऊपर साफ साफ लिख देना है application for the post of legal assistant, जिससे कि वहाँ पर जो है इस बात को समझा जा सके कि जो भी अप्लाई किया है वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है। बहुत बहुत धन्यवाद।